चैसे आप लोगो बहुत सारा कमेंट आयाये था कि दि दि वह पे आप ने जो गज्रा बनाये था राया था बालों में क्या होआपर फूल मिल घाल तो जीने ही हमने ये वाले फ्लावर से अपने चाहर इन्में यह वाला फ्लावर निकला था इतन domination興ार निकला है ना इसवार इ पलाबर कट करिए उसके बाद बीज के घजुरा बनाए और पहुत मेहनत लगा है लेकिन लगाने के बाद बहुत सूंदर लगा आप लोग बहुत लगा मेरेकोमन भुद मेरेको फदू को फरीज़ बैद हम ऐनका हर वह को जबता है हैं तो बहुत भींन के बाद अपने हाथ बालो में लगा है अभी तक तो आर्टिफीसिय लगाते थे और वो भी न गजरा प्रॉपर खुला वो नहीं जूरा वाला जो आता है न वो लगाया करते हैं तो यह वाला फ्लावर से बनाएंगे देख रहा है एकदम लग रहा है कि गजरा अलग फ्लावर है और यहां पे इस आन्च का ट उती स्केट फ्लावर जो आने सथ्प्लावर को कट करना इसमें मतल़्ब न क्योंकि अलग अट प्थी पनाने में खकेट आसमें पोक़े तो दीन में पूरा एपिसोर देख ली और यहां पर यह देखो अल्मोस यह मारा गजरा बनके एक तयार हो और छोटा गजरा बनाया थे कि अगर डिजाइन कुछ करना होगा उत उसके लिए यह तो बन गया है यह देख रहे हो हम सोचिया ऐसे लगाएंगा जहां यह भी वहप लग रहा है गज्रा और आप लोग बताना कि आप लोग कैसा लग रहा है कोई भी चीज को तयार होने के बाद आप लोग वह देखते हो लेकिन उसके पीछे का जो महनत होता है न वह बहुत होता है यह छोटा वाला भी बन गया तो तयार तो हुए लेकिन इसके पीछे बहुत मेहनत हो चाहिए वो गार्डन का काम हो चाहिए घज्रा बनाना तो चलिए मिलते हैं नहीं सोस में कैसा लगा बता है